नए कानून में ऐसा क्या है कि ड्राइवर इतने ज़्यादा परेशान हो रहे हैं और प्रोटेस्ट कर रहे हैं? नया कानून भारतीय न्याय संहिता की धारा 106 ड्राइवरों के लिए परेशानी का कारण बनी हुई है, क्योंकि इस कानून के अनुसार अगर ड्राइवरों से तेज और लापरवाही से गाड़ी चलाने की वजह से किसी की मौत हो जाती है और ड्राइवर पुलिस को सूचित किए बिना या फिर जिसका एक्सीडेंट हुआ है उसकी हेल्प किए बिना वहां से भाग जाता है तो उस पर सख्त कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि इसके लिए 10 साल की सजा रखी गई है और उस पर भारी जुर्माना भी लगाया जाएगा। और फाइन कितना लगाया जाएगा ये कोर्ट खुद ही डिसाइड करेगी। इस सेक्शन में अमाउंट मेंशन नहीं है, लेकिन ये अमाउंट काफी ज्यादा होगा। लेकिन IPC में ऐसा नहीं था। IPC में हिट एंड रन केस के लिए सजा केवल 2 साल की थी और ये क्राइम बेलेबल भी था, यानी कि इसमें आसानी से बेल मिल जाती थी और ड्राइवर को जेल भी नहीं जाना पड़ता था और उस पर मामूली सा जुर्माना लगाया जाता था। लेकिन अब ये सजा 10 साल की होने की वजह से ये नॉन बेलेबल भी हो गई है। अब ड्राइवर को जेल भी जाना पड़ेगा और उसे बेल भी नहीं मिलेगी। जहां पहले बेल आसानी से मिल जाती थी, वहां अब नए कानून की वजह से बेल मिलना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। इस वजह से देश के ड्राइवर्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि हिट एंड रन केस के लिए पुराने कानून को ही रखा जाए, उसमें कोई भी बदलाव ना किया जाए, क्योंकि ड्राइवर्स का मानना है कि लापरवाही या नेग्लिजेंस की वजह से रोड पर उनकी वजह से किसी का एक्सीडेंट हो जाता है और वो उस व्यक्ति की हेल्प करने की कोशिश भी करते हैं तो वहाँ पर मॉब लिंचिंग होने का खतरा बना रहता है, वहाँ भीड़ इकट्ठी हो जाएगी और ड्राइवर की जान को खतरा हो जाएगा। तो ऐसी कंडीशन में अगर वो हेल्प करना भी चाहें तो मॉब लिंचिंग के डर से उन्हें वहाँ से भागना पड़ेगा और अगर वो भागते हैं तो उन पर 10 साल की सजा और भारी जुर्माना उन पर लगाया जाएगा। तो यही एक रीज़न है कि ड्राइवर्स इस कानून के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि हिट एंड रन केस के लिए जो कानून पहले था उसको एज इट इज़ रखा जाए, उसमें किसी भी तरह का बदलाव ना किया जाए। तो होप फ्रेंड कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।